प्यारे साथियों, आज हम लोग आपके साथ NCERT के इतिहास कक्षा छः के अध्याय दो, चैप्टर टू पढ़ने जा रहे हैं, जहां पर आखेट खाद्य संग्रहण से भोजन उत्पादन तक की, क्योंकि ये सीरीज पूरी तरह से NCERT की है और आप ये जानते हैं NCERT की सीरीज आपके लिए कितना अहम और कितना महत्वपूर्ण है। ये NCERT की जो सीरीज है ये कक्षा छः से लेकर बारह तक की संपूर्ण NCERT की क्लास होगी, जो डे बाय डे आपको E-Learning With Durgesh के यूट्यूब और अन्य चैनलों के माध्यम से प्राप्त होगी। मेरे द्वारा ये क्लासें निःशुल्क आप सभी के लिए देशित और राष्ट्रहित में होगी। इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा, लेकिन ये ओल्ड NCERT और न्यू NCERT इन दोनों को मिलाकर तैयार की गई ये अभी तक की यूट्यूब की सबसे बेहतरीन सेशन होगी, क्योंकि आप जानते हैं सरकारी नौकरी करने की जो बेस, जो कुंजी है वो आपकी NCERT है, क्योंकि सरकारी नौकरी तक का जो रास्ता है वो NCERT से होकर गुजरता है। तो आइए उस रास्ते के सफ़र में भारतीय इतिहास कक्षा छः के हमारे अतीत का आज अध्याय दो शुरू करते हैं। अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो लाइक करने के साथ साथ वीडियो को शेयर करिएगा। क्लास खत्म होने के बाद इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम के माध्यम से आप सभी को मिल जाएगी। जी हाँ, टेलीग्राम पर आपको सर्च करना है दुर्गेश सर, बिना स्पेस के E-Learning With Durgesh आएगा, उससे आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। अब पढ़ेंगे हम आरंभिक मानव। जी हाँ, आरंभिक मानव में देखेंगे कि प्राचीन सभ्यताओं के बारे में अध्ययन करने से पता चलता है कि जो लोग इस उपमहाद्वीप, उपमहाद्वीप की बात करें तो यहाँ पे भारत, जब भी उपमहाद्वीप शब्द का जिक्र हो तो भारत समझेगा, क्योंकि भारत को एक उपमहाद्वीप की संज्ञा दी जाती है और कहा जाता है में 20 लाख साल पहले रहा करते थे। आज हम जिन्हें आखेटक खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं। अब आपके मन में सवाल आएगा कि आखेटक क्या होता है, तो कमेंट करके जवाब दीजिएगा। खाद्य संग्राहक के नाम से जाना जाता है। भोजन की व्यवस्था का इंतजाम करने की विधि के आधार पर इन्हें इस नाम से पुकारते हैं। आमतौर पर खाने के लिए वे जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछलियाँ और चिड़ियाँ पकड़ते थे, फल, दाने, पौधे, पत्तियाँ, अंडे इकट्ठा किया करते थे। जब एक जगह इन चीज़ों की कमी महसूस होती तो वे दूसरी जगह तलाश करते थे। मतलब एकदम साफ, अगर आपने कहीं इतिहास को पढ़ा होगा तो ये जब कहीं लिखित परीक्षा हो या आपकी ऑब्जेक्टिव हो, उस समय अगर आप NCERT को पढ़े रहेंगे तो ये चीज़ें, कॉन्सेप्ट आपके मन में और शब्द भंडार आपके पास रहेंगे। हमने ये देखा कि आमतौर पर खाने के लिए वे जंगली जानवरों का शिकार करते थे। जो आरंभिक मानव थे वो क्या करते थे, अपने भूख को मिटाने के लिए वे जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछलियाँ और चिड़ियाँ पकड़ते थे, लेकिन साथ ही साथ फल, दाने, पत्तियाँ, अंडे इकट्ठा किया करते थे। जब एक जगह इन चीज़ों की कमी महसूस होती तो एक दूसरी जगह तलाश करते थे। मतलब आरंभिक मानव एक तरह से कह सकते हैं खाना बदोश था, भोजन की तलाश में जाता, एक जगह भोजन मिला तो ठीक है, अन्यथा अगर वहाँ भोजन की उपलब्धता कम हो जाती थी वो तो दूसरे स्थान पर जाता था। आगे हम लोगों ने देखा कि पुरानी सभ्यताओं के बारे में पुरातत्वविदों को कुछ ऐसी वस्तुएं मिली हैं जिनका निर्माण और उपयोग आखेटक खाद्य संग्रहालय के लिए कर किया करते थे।
यह संभव है कि लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों, सींगों से औजार बनाए। ध्यान दीजिएगा, पत्थरों से औजार बनाए, लकड़ियों से औजार बनाए और सींगों से के औजार बनाए। इनमें से पत्थर के औजार आज भी बचे हैं। अगर आज भी खुदाई होती है तो पुरातत्व में, पुरातत्वविदों द्वारा कहीं न कहीं आज भी पत्थरों के औजार मिलते हैं। तो यहाँ पर NCERT के सेशन में काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें आपको मिल रही हैं। साथ ही साथ आप इसकी नोट्स भी बनाते चल सकते हैं। कहीं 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 उत्खनन में लोहे और तांबे के हथियार व बर्तन भी मिले हैं। और कहीं के उत्खनन, उत्खनन क्या होता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैंने पिछली क्लास में इसके बारे में डिस्कस किया था, जिनके आधार पर उस समय की सभ्यता और मानव के बारे में जानने का मौका मिलता है। बाद की सभ्यताओं में रहने के भवन और कहीं तो पूरे नगरों का निर्माण भी मिलता है, जैसे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की सभ्यताएं। मतलब हमने देखा कि कई कई जगह सभ्यताओं में रहने के भवन और कहीं पूरे नगर भी निर्माण में मिले। मतलब खुदाई के दौरान, खनन के दौरान तांबे के औजार, तांबे के बर्तन, लोहे, लो, सॉरी लोहा नहीं, आ, लोहे भी मिले हैं, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता में नहीं मिले हैं। तो जहाँ जहाँ पे जो चीज़ें उत्खनन से मिली हैं, लेकिन उनके साथ साथ कहीं कहीं पूरे नगर भी मिल गए हैं। सोचिए, खुदाई के दौरान, उत्खनन के दौरान पूरे नगर मिल गए हैं, जैसे हड़प्पा मिला है, मोहनजोदड़ो मिला है। ये एक सभ्यताएं थी, माने हड़प्पा की सभ्यता, मोहनजोदड़ो की सभ्यता। वैसे हम इस वीडियो के सेशन में और आगे चलते हैं। तो ये जो हमारा पहला टॉपिक था वो शायद आपको समझ में आ गया होगा, आरंभिक मानव। आप चाहे तो इसकी स्क्रीनशॉट रख लें, वैसे क्लास खत्म होने के बाद इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं आरंभिक नगर। ये भी महत्वपूर्ण टॉपिक है। ये पूरे NCERT, प्योर NCERT, ओल्ड और न्यू को मिलाकर तैयार किया गया। NCERT की बेहतरीन सीरीज आपके लिए है। आखेटक, खाद्य संग्राहक यह इस महाद्वीप में 20 लाख वर्ष पहले रहते थे। इन्हें यह नाम भोजन का इंतजाम करने की विधि के आधार पर दिया गया। माने इन्हें जो नाम दिया गया है वो इनके भोजन के संग्रह करने या भोजन के इंतजाम करने की विधि के आधार पर दिया गया। भोजन का मतलब यहाँ पे है, ये देखिए जानवर गलत लिखा है, जानवरों का शिकार, मछलियों को पकड़ना, चिड़ियों को, फल फूल, दाने, पौधे, पत्तियां, अंडे इत्यादि। माने यहाँ पर देखा जाए तो ये इन्हीं को करते थे। आखेटक शिकारियों को कहते हैं। आखेटक क्या है? शिकारियों को कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, शब्द बार बार आ रहा है आखेटक। तो प्रश्न के साथ साथ जो शब्दावलियां होती हैं NCERT को डिकोड करते हुए आपको चलना होगा। यह लोग अपने काम के लिए लकड़ियों, पत्थर और हड्डी के औजार का उपयोग करते थे। माने जो ये लोग थे वो अपने काम के लिए लकड़ियों के, पत्थरों के और हड्डियों के औजारों का प्रयोग करते थे। आरंभिक नगर में हमने देखा, ठीक है। आप चाहे तो इसके स्क्रीनशॉट अपने साथ रखते चलें। इसकी जो पूरी नोट्स है E-Learning With Durgesh के ऐप पर, टेलीग्राम पर आपको एक जगह मिल जाएगी। जी हाँ, ऐप पर E-Learning With Durgesh सर्च कर सकते हैं जो प्ले स्टोर पर है।
एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने का कारण क्या? देखिए, मेरे द्वारा क्लासें निःशुल्क आप सभी के लिए देशित महाराष्ट्रित में है। एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने का क्या कारण था, माने मानव एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्यों जाता था? ये जो प्रत्येक लाइन है ना, ये सवाल है आपके लिए। इसमें क्या है, भोजन की तलाश में उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान जाना पड़ता था। अभी शुरू में भी हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा और डिस्कस किया। फिर क्या है, चारा की तलाश में या जानवरों के शिकार करते हुए एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते थे। अलग अलग मौसम में फल की तलाश, पानी की तलाश में वे एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। इन लोगों के काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए थे। तो जहाँ जहाँ इनकी उपलब्धता होती थी, प्राय उनकी वजह से भी वे एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। तो यहाँ तक उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को एक से अधिक बार देख लीजिएगा, आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे और उसके बाद आप कोई भी प्रश्नावली सॉल्व करेंगे, कोई भी सॉल्व करेंगे प्रैक्टिस सेट, आपके अंक अच्छे आएंगे, चाहे लिखित परीक्षा का हो चाहे एमसीक्यू हो। अब पूरा स्थल क्या होता है, आइए हम लोग ध्यान देखते हैं। पूरा स्थल, पूरा स्थल वे स्थान है जहां पूर्व मानव गतिविधि प्रकट होती है। साइटों के भीतर घटनाओं के संभावित साक्ष्य में संरचनात्मक विशेषताएं, कलाकृतियां जैसे मैक्रो और सूक्ष्म वनस्पतियों और जीवों के साथ साथ आणविक साक्ष्य जैसे लिपिड, डीएनए स्थित आइसोटोप शामिल है। खुदाई से पहले या बाद में स्थलों के संरक्षण और संरक्षण की आवश्यकता हो सकती है। तो यहाँ पर हमने देखा तो पूरा स्थल क्या होती है, मैंने एक ऐसा स्थान जहाँ पर खुदाई की जाती है और उस मानव की गतिविधि प्रकट होती है। मतलब ऐसे स्थान जहाँ पर खुदाई के बाद यह पता चलता है कि यहाँ के आदिमानव रहे हैं और उनके द्वारा यहाँ पे कोई गतिविधियाँ की गई। और उस साइट के भीतर घटनाओं के संभावित साक्ष्य में संरचनात्मक विशेषताएं जैसे कलाकृति मिलती है, मैक्रो मिलता है, सूक्ष्म वनस्पतियां मिलती हैं, जीव के साथ साथ आणविक साक्ष्य जैसे लिपिड मिलते हैं, डीएनए मिल जाते हैं या स्थित आइसोटोप मिल जाता है। खुदाई से पहले या बाद में स्थलों का संरक्षण और संरक्षण की आवश्यकता भी हो सकती है और होती भी है, जैसा कि आप इस चित्र में देख पाएंगे। अब पुरातात्विक स्थलों की जो प्रचुरता, वित्तीय संसाधनों के बदले बदलते पैटर्न और खोजी वैज्ञानिक तकनीकों में लगातार सुधार का मतलब है कि आधुनिक पुरातात्विक संसाधन प्रबंधन विशेष रूप से यूरोप और उत्तरी अमेरिका में है। खुदाई के बजाय न्यूनतम हस्तक्षेप के साथ साइटों को संरक्षित करना चाहता है। उस स्थान को कहते हैं जहां औजार, बर्तन, इमारतें जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं। मतलब अगर ये पूछा जाए कि भैया ये पुरातात्विक स्थल कहाँ है, मैंने उस स्थान को कहते हैं जहाँ पे औजार, बर्तनें, इमारतें जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं। मानी पूर्व में जो आदिमानव द्वारा इस्तेमाल की गई वस्तुएं या वो स्वयं जहाँ रहते थे, जहाँ पे बसे थे, तो उनसे जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं वो उसके अंतर्गत आते हैं। भीमबेटका बहुत इंपॉर्टेंट है, भीमबेटका हम लोग पढ़ेंगे। वैसे यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं भीमबेटका, एक भीमबेटका एक छोटा सा चित्र है। तो आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं ये भीमबेटका के बारे में पढ़ेंगे। डायग्राम को देख लीजिएगा, अभी बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने वाले हैं। अब सवाल आता है ये भीमबेटका है कहाँ, ये है क्या चीज़? तो सबसे पहले जान लेते हैं, इस टॉपिक को हेडिंग में ही बना लेते हैं, भीमबेटका। भीम बेटका। आइए देखते हैं भीमबेटका क्या है। मध्य प्रदेश में, अब एक सवाल का उत्तर आपको मिल गया, भीमबेटका कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में इस पूरा स्थल पर गुफाएं व कंदराएं मिली हैं जहां लोग रहते थे। नर्मदा घाटी के पास स्थित है। भारत के मध्य प्रदेश के राज्य, मध्य प्रदेश के राज्य के रायसेन जिले में एक पूरा पाषाणिक पुरातात्विक स्थल है जिसका नाम भीमबेटका है, जो मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी भोपाल से के दक्षिण पूर्व में लगभग 46 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। भीमबेटका जो है यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों में से एक है। इस स्थल को सन 2003 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया जा चुका है। इस प्रकार की सात पहाड़ियों में से एक भीमबेटका की पहाड़ियों पर 750 से अधिक रॉक शेल्टर माने चट्टानों की गुफाएं पाए गए हैं। जी हाँ, यहाँ पे 750 से अधिक रॉक शेल्टर चट्टानों की गुफाएं पाए गए हैं जो कि लगभग 10 किलोमीटर के क्षेत्र में फैले हुए हैं। भीमबेटका भारतीय उपमहाद्वीप में मानव जीवन की उत्पत्ति की शुरुआत के निशानों का वर्णन करती है। जी हाँ, भीमबेटका जो है भारतीय उपमहाद्वीप में मानव जीवन की उत्पत्ति की शुरुआत के निशानों का वर्णन करती है। इस स्थान पर मौजूद सबसे पुराने चित्रों को आज से लगभग तीस हजार साल पुराना माना जाता है। जी हाँ, उस स्थान पे जो चित्र हैं उन चित्रों को माना जाता है कि लगभग आज से तीस हजार साल पुराने हैं। कितने साल? तीस हजार साल पुराने। आगे चलते हैं अगले सेशन की तरफ। ठीक है, माना जाता है कि चित्रों का उपयोग किया गया रंग वनस्पतियों का था, माने चित्रों में जो रंग प्रयोग किए गए थे वो किसके थे? वो वनस्पतियों के थे। किसके थे? वनस्पतियों के रंग थे। आगे देखेंगे जो कि समय के साथ साथ धुंधला होता चला गया, जो समय के साथ साथ क्या हो गया? धुंधला होता चला गया। और आगे हम लोग देखेंगे कि इन चित्रों के आंतरिक दीवारों पर गहरा बनाया गया था। इन चित्रों को आंतरिक दीवारों पर गहरा बनाया गया था। आप चाहें तो इसके स्क्रीनशॉट ले, भीमबेटका से जुड़े हुए सभी तथ्य यहाँ पे मिल जाएंगे जो NCERT कक्षा छह की हमारे अतीत का अध्याय दो है। अब यहाँ पे है कुरनूल गुफा। ये क्या होता है? आंध्र प्रदेश। यहाँ राख के अवशेष मिले। किसके? राख के। बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ये पूरी वैसे नोट्स इंपॉर्टेंट है, लेकिन हर एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चल रही है, जिसका इस्तेमाल प्रकाश, मांस भुनने व खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए होता था।
ठीक है, आंध्र प्रदेश में राख के अवशेष मिले। राख का मतलब वहाँ आग जलाया जाता होगा, तो आग से क्या होगा, प्रकाश का इस्तेमाल किया गया, उस आग से मांस को भुनने में या खतरनाक जानवरों को दूर भगाने में इसका इस्तेमाल किया गया। कहाँ पर? कुनरुल की गुफाओं में, जो ये आंध्र प्रदेश में है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक के भी कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो रहे हैं। ये देखिए, यही है कुनरुल की गुफाएं। बहुत ही ध्यान से देखिएगा, चीज़ें आपके ढेर सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगी। आइए, बहुत सारी चीज़ें और आपके लिए आई हैं, इस नोट्स में है जो E-Learning With Durgesh का है, जो स्वयं मैं पढ़ता हूँ। E-Learning With Durgesh के ऐप से जाकर इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। आप चाहे तो E-Learning With Durgesh के ऑफिस के नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं नोट से संबंधित। अगर इस पर बात ना हो तो आप ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, वहाँ पे भी मिल जाएगी। लगभग बारह हज़ार साल पहले जलवायु में बड़े बदलाव आए और इसके परिणाम स्वरूप कई घास वाले मैदान बनने लगे और हिरण, बारहसिंघा, भेड़, बकरी, गाय जैसे जानवरों की संख्या में बढ़ोतरी हुई और मछली महत्वपूर्ण स्रोत बना और जो मछली थी वो महत्वपूर्ण स्रोत बना। आइए देखते हैं प्रारंभिक पशुपालक व कृषक के साक्ष्य कहाँ कहाँ से मिले, कहाँ कहाँ पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं मिलान करने के लिए। कूट वाले हैं, इसमें से कौन सा मिलान सही नहीं है या कौन सा जोड़ा सही है, कौन सा जोड़ा सही नहीं है, इस तरह के सवाल खूब झोला भर भर के पूछे जाते हैं। बुर्जहोम कश्मीर में है, मेहरगढ़ पाकिस्तान में, चिरांद बिहार में है, कोल्डिहवा मध्य प्रदेश में, दावजली असम में। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा या हमारे साथ नोट्स बनाते चल रहे हैं तो खुद भी आप नोट्स इसकी बना सकते हैं। बुर्जहोम, देखिए आपको बुर्जहोम दिख रहा है। अब मेरा सवाल आपसे कि बुर्जहोम कहाँ है, सभी लोग इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएंगे और कमेंट करके बताएंगे। ये कश्मीर में है वर्तमान समय में। लोग गड्ढे के नीचे घर बनाते थे जिन्हें गर्तवास कहा जाता था। सोचिए, जो बुर्जहोम था यहाँ पे लोग क्या करते थे, गड्ढे के नीचे घर बनाते थे जिन्हें गर्तवास कहा जाता। अगर परीक्षा में आ जाए कि भैया गर्तवास किसे कहते थे तो आप क्या बताएंगे? और ये कश्मीर में है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेरे साथियों, इसलिए इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक नहीं किया तो लाइक करके रखिए, चैनल पर नए आ रहे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। यहाँ पे पूरी NCERT आपको मिलने वाली, पूरी कंप्लीट NCERT. मेहरगढ़, आइए देखते हैं मेहरगढ़ के बारे में। मेहरगढ़ में बस्ती का आरंभ आठ हज़ार साल पहले यह स्थान ईरान जाने वाले रास्ते में महत्वपूर्ण था। यह बोलन दर्रे के पास एक गहरा भरा समतल स्थान है मेहरगढ़। इस इलाके में सबसे पहले जौ, गेहूं, भेड़, बकरी पालना सीखा। यहाँ चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष मिले। ये बहुत इंपॉर्टेंट है मेहरगढ़ में। मेहरगढ़ में कब्रों के साथ स्थान सामान भी रखे जाते, मतलब जो कब्रों के साथ सामान भी रखे, देखिए यहाँ पे ये साथ हैं। मेहरगढ़ में कब्रों के साथ सामान भी रखे जाते थे। एक कब्र में मानव के साथ एक बकरी भी दफनाई गई है। मेहरगढ़ के बारे में पढ़ लीजिएगा। मेहरगढ़ कहाँ पे है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये अभी ऊपर ही मैंने आपको पढ़ाया और बताया है। और आगे चलते हैं हम, ये है आपका मेहरगढ़, ध्यान से देखिएगा, यही है आपका मेहरगढ़। आगे है पूरा पाषाण। ये शब्द भी आपको लग रहा होगा सर ये बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है, ये तो मुझे पढ़ना ही था। जी हाँ, पूरा पाषाण काल ये दो शब्दों से मिला है। पूरा मतलब प्राचीन, पाषाण मतलब पत्थर। इसे तीन भागों में बांटा गया। कितने भागों में? तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें आरंभिक, मध्य एवं उत्तर। मतलब पूरा पाषाण युग जिस काल में पत्थर का प्रयोग किया जाता था उसे पाषाण काल कहा जाता है। माने जिस युग में पत्थरों का प्रयोग किया जाता था उसे पाषाण काल कहा जाता है। पाषाण काल मानव के उद्भव एवं विकास का काल है। पाषाण काल मानव के उद्भव एवं विकास का काल है। मानव के प्रारंभिक काल के विषय में जो पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं उन्हें पाषाण निर्मित उपकरणों की अधिकता के कारण ही इसे पाषाण काल कहा जाता है। मतलब मानव के प्रारंभिक काल के विषय में जो पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं उन्हें पाषाण निर्मित उपकरणों की अधिकता के कारण इसे ही पाषाण काल कहा जाता है। पाषाण माने पत्थर से निर्मित, मतलब यहाँ यूं कह सकते हैं पत्थर से निर्मित उपकरणों की अधिकता के कारण इसे पाषाण काल कहा जाता है। पूरा पाषाण काल का जो समय है 20 लाख से लेकर 12,000 आरंभिक काल को कहते हैं, समय को। मध्य पाषाण काल जो है 12,000 साल से लेकर एक हजार, दस हजार साल, इस काल का पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं मध्य पाषाण काल में। नौ पाषाण काल 10,000 साल पहले अगले युग की शुरुआत। तो यहाँ से तीन जो भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नौ पाषाण काल। तो हम देखते हैं कि जो पूरा पाषाण काल है इसे आरंभिक काल कहते हैं। मध्य पाषाण काल में पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं, जो छोटा समय है, मतलब ये 12,000 साल से 20,000 साल, मतलब दो दो हज़ार साल का अंतर है। जबकि पूरा पाषाण काल जो है वो 20 लाख से लेकर 12,000 साल तक, और जो नौ पाषाण काल है वो 10,000 साल पहले का जो युग है, यहाँ पे अगले युग की शुरुआत होती है। अब हम पाषाण काल के प्रकार को पढ़ते हैं। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे? पाषाण काल के प्रकार को पढ़ेंगे। अभी जस्ट वही हमारे सामने आ गया जो पाषाण काल है, ऊपर आप लोगों ने भी देख लिया। जो पाषाण काल है, पहला है पूरा पाषाण काल, दूसरा है मध्य पाषाण काल, तीसरा है नौ पाषाण काल। इनको भी हम लोग क्रमवार रूप से एक एक करके पढ़ लेंगे। पहला जो है पूरा पाषाण काल। आप लोग इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, और अगर आप चाहते हैं कि हम इस तरह की वीडियोज आपके लिए कंप्लीट छः से लेकर बारह तक की संपूर्ण एनसीईआरटी की सीरीज लेकर आएँ, तो इस वीडियो को ज़्यादातर शेयर लोगों तक करिएगा और आपका सपोर्ट ही हमें इस तरह के और वीडियोज लेक्चर लाने पे प्रेरित करेगा और हम आपके लिए इस तरह के निःशुल्क क्लासेज डे बाय डे आपके लिए लेकर आएंगे और एक दिन में एक से अधिक क्लासेज भी लाने का प्रयास करेंगे। पूरा पाषाण काल मानव के तकनीकी विकास का काल है। जो पूरा पाषाण काल है ये मानव के तकनीकी विकास का काल है। इस काल का समय मान दीर्घकालीन है, मतलब बहुत लंबा समय है। हमने देखा ना बीस हजार लाख साल से लेकर बारह हजार साल पहले तक है। यह सुदीर्घ काल, सुदीर्घ काल में धीरे धीरे अनेक तकनीकी परिवर्तन घटित हुए। इन तकनीकी परिवर्तनों एवं कालक्रम आदि को ध्यान में रखते हुए पुरातात्विक उत्खननों से प्राप्त पाषाण उपकरणों के अध्ययन के पश्चात पूरा पाषाण काल को भी पुरातत्ववेत्ताओं ने भागों में विभाजित किया, जो कि इस प्रकार इसको भी कई भागों में बांटा गया है। तो यहाँ देख लीजिए, जो पूरा पाषाण काल जो पत्थरों का काल है, आपको उस पत्थर देख कुछ याद आ रहा है तो कमेंट करके बताइए। इसे निम्न पूरा पाषाण काल, इसे निम्न पूरा पाषाण काल, मतलब तीन भाग में, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल, उच्च पूरा पाषाण काल। निम्न पूरा पाषाण काल में क्या है? निम्न पूरा पाषाण काल के विषय में सुव्यवस्थित एवं क्रमबद्ध अनुसंधान का प्रारंभ फ्रांस से हुआ। इसलिए फ्रांस में प्रचलित प्रागैतिहासिक जो शब्दावली, यहाँ पर देखिए शब्दावली, ये क्या है? शब्दावली को मानक के रूप में स्वीकार किया जाता है। फ्रांस में पूरा पाषाण काल के प्रथम सोपान के निम्न के लिए निम्न पूरा पाषाण, पाषाण काल शब्द का प्रयोग किया गया है। दरअसल टाइपिंग में थोड़ा सा एरर है, मैं आपको बताता हुआ चल रहा हूँ। अब है मध्य पूरा पाषाण काल। मध्य पूरा पाषाण काल एक प्रमुख पुरातात्विक लक्षण है। यह है कि इस काल में अधिकांश पाषाण उपकरण प्रायः फलक निर्मित है। कैसे हैं? फलक निर्मित है। ऐसा प्रतीत होता है कि विधिवत तैयार किए गए क्रोडों से फलक निकालने की परंपरा का सर्वप्रथम विकास तत्कालीन विश्व के उत्तरी परिक्षेत्र में हुआ, जिसमें उत्तरी अफ्रीका, यह क्या है? अफ्रीका है, अफ्रीका और पश्चिमी एशिया से लेकर पश्चिमी मध्यवर्ती और पूर्वी यूरोप के क्षेत्र सम्मिलित माने जा सकते हैं। अब देखेंगे उच्च पूरा पाषाण काल। अब यहाँ पे देखेंगे उच्च पूरा पाषाण काल। यहाँ पर क्या है? पूर्ववर्ती पूरा पाषाणी कालों की तुलना में उच्च पूरा पाषाण काल अथवा श्रेष्ठ पाषाण काल के संबंध में अधिक जानकारी प्राप्त है। पाषाण उपकरणों के निर्माण की तकनीकी की प्रगति मानव के शरीर एवं संस्कृति विकास की दृष्टि से यह काल अत्यंत महत्वपूर्ण है, उल्लेखनीय भी है। कलात्मक अभिरुचि की अभिव्यक्ति भी इस काल में सबसे पहले दृष्टिगोचर होती है। यूरोप के अनेक क्षेत्रों तथा पश्चिमी एशिया में अप्रत्यक्ष संघात प्रविधि से निर्मित पतले और समानांतर पार्श्व वाले ब्लेड इस काल की उपकरण परंपरा के प्रमुख तत्व के रूप में सामने आते हैं। इन ब्लेडों का जो निर्माण नलिका युक्त करोड़ों के से प्रायः किया जाता था। बहु प्रयोजनीय उपकरणों का स्थान अत्यंत विशिष्ट प्रकार के उपकरण से लिया गया। गिरमिट या ब्यूरिन इस काल का एक अत्यंत विशिष्ट किस्म का उपकरण माना जाता है, जिसका उपयोग हड्डी, सींग, हाथी दांत और लकड़ी आदि को तराशने, नक्काशी और छेद इत्यादि करने के लिए किया जाता था। तकनीकी विकास के इतिहास में उच्च पूरा पाषाण काल के मानव का विशिष्ट स्थान है। मतलब अगर हम बात करें तो जो गिरमिट या ब्यूरिन इस काल का एक अत्यंत विशिष्ट किस्म का उपकरण माना जाता है, जिसका उपयोग हड्डी, सींग, हाथी दांत और लकड़ी आदि को तराशने, नक्काशी एवं छेद इत्यादि करने के लिए किया जाता था। तकनीकी विकास के इतिहास में उच्च पूरा पाषाण काल के मानव का विशिष्ट स्थान है। अगर हम बात करें यूरोप में उच्च पूरा पाषाण काल को श्रेष्ठ पाषाण काल कहा जाता है, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इस काल के विशिष्ट प्रकार के पाषाणिक उपकरणों, कलात्मक पुरावशेषों तथा गुफाओं का निर्माता पूर्व विकसित होमोसेपियंस मानव को माना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट, मैंने इस काल के विशिष्ट प्रकार के पाषाणिक उपकरणों, कलात्मक पुरावशेषों तथा गुफा का निर्माता पूर्ण विकसित माने होमोसेपियन मानव को माना जाता है। ये पुरावशेष, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा एरर है, उच्च प्रतिनूतन काल के पुरातात्विक विभिन्न स्तरों से उपलब्ध हुए हैं। यही कारण है कि उच्च पूरा पाषाण काल शब्द का प्रयोग अफ्रीका तथा दक्षिण एशिया की प्राय मिलती जुलती पाषाणिक संस्कृतियों के लिए नहीं किया जाता। इन क्षेत्रों की संस्कृतियों के लिए उत्तर पूरा पाषाणिक शब्द का प्रयोग अधिक सार्थक और उपयुक्त प्रतीत होता है। और आगे हम लोग देखेंगे यहाँ पर मध्य पाषाण काल। अभी देखिए हम लोगों ने जो पढ़ा यहाँ पर, ये ध्यान देने वाला बात है, हम लोगों ने था पूरा पाषाण काल पढ़ा। इस तीन भागों हम लोगों ने पढ़ा, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल, उच्च पूरा पाषाण काल। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं अगला मुख्य जो है मध्य पाषाण काल। तो मध्य पाषाण काल को इंपॉर्टेंट आपके लिए है, क्योंकि लिखित परीक्षा अगर आपकी है वहाँ पे भी इसका इस्तेमाल करेंगे और एमसीक्यू के लिए भी इसकी जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इसकी क्लास खत्म होने के बाद हम इसकी एमसीक्यू सीरीज भी कराएंगे जब एक बार पूरी NCERT समाप्त हो जाएगी। मध्य पाषाण काल मानव संस्कृति के उस काल से संबंधित है जो कि सर्वनूतन काल के प्रारंभिक समय में उच्च पूरा पाषाण कालीन संस्कृति के बाद विकसित हुआ है। इस काल को पूरा पाषाण काल तथा नव पाषाण काल के बीच का संक्रांति काल भी कहते हैं। यह काल लगभग दस हजार ईसा पूर्व से प्रारंभ होकर पाँच से छः हजार ईसा पूर्व के बीच माना जाता है। तो यह भी इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए, ठीक है। पूरा पाषाण काल में मानव के अनेक प्रकार के उपकरणों का निर्माण किया तथा कला के क्षेत्र में अत्यधिक प्रगति की। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग।
अब यहाँ पे आर्थिक क्षेत्र में अधिक सफलता प्राप्त नहीं हो सकी। उच्च पूरा पाषाण काल में उनके सामूहिक रूप से विशालकाय पशुओं का शिकार करके अपनी खाद्य समस्या को एक सीमा तक हल कर लिया तथा बचे हुए समय का सदुपयोग कला के क्षेत्र में व्यतीत किया, किंतु फिर भी पूरा पाषाणकालीन मानव प्रकृति जीवी ही रहा। इस समय तक मानव इस बात से अनभिज्ञ था कि किस प्रकार कृषि तथा पशुपालन के माध्यम से प्रकृति को अधिक खाद्य सामग्री प्रदान करने के योग्य बनाया जा सकता था। यूरोप तथा उसके आसपास के क्षेत्रों में मानव सभ्यताएं पूरा पाषाण काल के पश्चात एक अन्य संस्कृति में परिवर्तित हो जाती हैं, जिसे हम मध्य पाषाण काल के नाम से जानते हैं। ये पूरी नोट्स इंपॉर्टेंट है, इसलिए जहां जरूरत पड़े आप इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रखते चलिए। अब हम लोग देखेंगे नव पाषाण काल। नव पाषाण काल में क्या है? मानव के सांस्कृतिक इतिहास में नव पाषाण काल पाषाण युग का अंतिम चरण है। भौतिक प्रगति की दिशा में देखिए, जहां पर ये स आता है उस जगह इस टाइपिंग में ये स आ गया है, तो आप जहां पे ये आए तो मिलाकर आप ये समझिएगा कि इस ये स है, ठीक, क्योंकि ये जिस टाइपिंग में जो फॉन्ट यूज किया गया तो फॉन्ट की त्रुटि की वजह से ऐसा हो रहा है। इस काल का महत्वपूर्ण स्थान है। नवपाषाण काल की यहाँ पे बात हो रही है। मानव के संस्कृति इतिहास में नवपाषाण काल का पाषाण युग का अंतिम चरण है और भौतिक प्रगति की दिशा में इस काल का महत्वपूर्ण स्थान है। यूरोप में प्रति नूतन काल के अंत एवं सर्वनूतन काल के आरंभ में जब भूमि वनों से आच्छादित हो रही थी, तब वहां के उच्च पूरा पाषाण काल के मानव बदलती हुई परिस्थितियों को अनुकूल बनाने के प्रयास में मध्य पाषाण कालीन संस्कृति में रहे। इसी समय पश्चिम एशिया तथा उत्तरी अफ्रीका में भी महत्वपूर्ण भौगोलिक परिवर्तन हुए। इन परिवर्तनों का प्रभाव मानव के रहन सहन पर भी पड़ा। इसलिए इस काल के समाजों ने जिन्हें आजीविका का पर्याप्त सुविधा नहीं थी, जिनको पर्याप्त आजीविका की सुविधा नहीं थी, ऐसे क्रांतिकारी कदम उठाए गए कि एक नवीन अर्थव्यवस्था में मानव जीवन बदल गया, जिसके परिणाम स्वरूप एक अधिक उन्नत संस्कृति विकसित हो गई, जिसे पुरातत्ववेत्ता ने नवपाषाण काल कहा तथा जाति विज्ञान बर्बर युग कहते हैं। इसे जाति विज्ञान या बर्बर युग कहते हैं। इस काल में के इस काल के पूर्व तक मानव अपनी उदर पूर्ति के लिए पूर्ण रूपेण प्रकृति पर निर्भर था। इसके पहले तक क्या था? मानव पूरी तरह से प्रकृति पर निर्भर था। इस काल में सबसे उस इस काल में उसने पहली बार कृषि तथा पशुपालन के द्वारा स्वयं खाद्य पदार्थों का उत्पादन करना प्रारंभ किया। खाद्योत्पादन से एक सच्ची आर्थिक तथा तकनीकी क्रांति का भी जन्म हुआ। इन साधनों के समाज सम्मुख खाद्य समस्या की पूर्ति का एक संभावी विकल्प प्रस्तुत कर दिया।
पूरा पाषाण काल तथा मध्य पाषाण काल के बर्बर समाजों को प्रकृति कृपा से प्राप्त खाद्यान्न सीमित मात्रा में मिलते थे। इसी कारण मानव आबादी भी सीमित रहती थी। परंतु नव पाषाण काल में कम से कम भूमि से अधिक अन्न का उत्पादन करके उसी अनुपात में बढ़ती हुई आबादी का भरण पोषण किया जा सकता था। तो यहाँ तक के सेशन को आप ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ में नोट्स बनाते चल सकते हैं। और बर्बर युग किसे कहते हैं, नवपाषाण काल से आप क्या समझते हैं, आपके दृष्टिकोण से नवपाषाण काल और मध्य पाषाण काल में क्या बदलाव देखने को मिले, उस समय की परिस्थितियों का वर्णन आज अपने हिसाब से कर सकते हैं। इस तरह के सवाल बहुतेरे आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इसके अतिरिक्त इस काल में मानव ने वनों से प्राप्त लकड़ी से नाव, मकान तथा कृषि कर्म में आने वाले औजार, इसे काष्ठ कला, मृद भांड कला, कपड़ा बुनना जैसी कलाओं का भी आविष्कार किया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ये पूछ लिया जाता है। इन सब उद्योगों में उसे नए ढंग से मजबूत उपकरण की आवश्यकता पड़ी। इसी कारण नवपाषाण काल में मानव ने पाषाण उपकरणों को अभिष्ट आकार देने के लिए जो फल किरण के पश्चात गढ़ना, घिसना, चमकाना जैसी विधियां सीखी। इन उपकरणों के कारण पुरातत्ववेत्ता इस युग को नवपाषाण काल के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब है कृषि और पशुपालन। आइए देखते हैं कृषि और पशुपालन के बारे में। सामान्यतः नवंबर में सिंधु सभ्यता में फसल बोई जाती थी। कब? नवंबर के महीने में, और अप्रैल में काटी जाती थी। खेती में पत्थर एवं कांसा औजारों का प्रयोग किए जाते थे। कालीबंगा में प्राक हड़प्पा अवस्था के हल से जुते हुए खेत का साक्ष्य मिलता है। बनवाली में मिट्टी के बने हुए हल का खिलौना प्राप्त हुआ है। ऐसा प्रतीत होता है कि सिंधु सभ्यता में हल लकड़ी के बने होते थे। सबसे इंपॉर्टेंट है ये पूरी नोट्स आपके लिए। सर्वप्रथम कपास की खेती सिंधु सभ्यता में ही शुरू हुई, इसलिए यूनानी लोग इसे सिंडन कहते थे। क्या कहते थे? सिंडन कहते थे। माने सर्वप्रथम कपास की खेती जो सिंधु सभ्यता में ही शुरू मानी जाती है, इसलिए यूनानी लोग इसे सिंडन कहते हैं। पेड़ पौधों में पीपल, खजूर, नीम, नींबू, केला उगाने के साक्ष्य मिलते हैं। महत्वपूर्ण फसलें गेहूं की दो या तीन प्रजातियां थीं, ट्रिटिकम कंपेक्टम, ट्रिटिकम स्फेरोकम, ये थी गेहूं की। अब जौ की देखिए प्रजाति क्या थी, होरिडियम वल्गैर और हेक्सास्टिकम। इनके अतिरिक्त राई, मटर, तिल, खजूर, सरसों, कपास, चना, रागी उत्तर भारत के किसी भी स्थल से प्राप्त नहीं होता है। चावल की खेती गुजरात, संभवतः राजस्थान में होती थी। लोथल और रंगपुर में मृण मूर्ति में धान की भूसी लिपटी हुई मिली है। गुजरात के लोग हाथी पालते थे। गुजरात के लोग क्या थे? हाथी पालते थे। आगे हम लोग देखते हैं सिंधु सभ्यता।
सिंधु सभ्यता में कृषि के साथ साथ पशुपालन का भी महत्वपूर्ण स्थान था। उत्खनन में उपलब्ध बहुसंख्यक पशु अस्थि अवशेषों, मोहरों पर अंकित पशु आकृतियों तथा मिट्टी की असंख्य पशु मूर्तियों से भी पशुपालन के संकेत मिलते हैं। उत्खनन में प्राप्त अवशेषों से पता चलता है कि इस समय लोग दूध देने वाले पशु जैसे गाय, भेड़, बकरी आदि के अतिरिक्त भैंस, सुअर, हाथी तथा ऊंट आदि पालते थे। पालतू पशुओं में कुबड़दार वृषभ का भी महत्व था। वे लोग घोड़े से परिचित थे या नहीं, यह कहना कठिन है। लोथल से प्राप्त एक ऋणमयी घोड़े की आकृति से ऐसा प्रतीत होता है कि लोग घोड़े से परिचित थे। इसी प्रकार लोग कुत्ता, बिल्ली तथा सुअर से भी परिचित थे। तो यहाँ पर हम लोगों ने NCERT की जो पूरी नोट्स थी, पूरी सीरीज थी, उसे हमने पढ़ लिया। आप चाहते तो इसकी स्क्रीनशॉट रख लें। आप चाहते हैं छः से बारह तक की अगर पूरी NCERT की नोट्स आपको एक साथ मिल जाए तो E-Learning With Durgesh के ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके वहाँ से भी आप प्राप्त कर सकते हैं, या टेलीग्राम E-Learning With Durgesh को जोड़कर प्राप्त कर सकते हैं, या सभी नोट्स E-Learning With Durgesh पर कॉल या व्हाट्सएप करके भी वहाँ से जानकारी ले सकते हैं। और यहाँ पे जो प्रमुख शब्द था वो बताइए। अच्छा बताइए, किस काल में मानव कृषि से परिचित हुआ था? कृषि से, एग्रीकल्चर से। तो इसमें पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल, कब से मानव ने खेती करना शुरू किया, किस युग से, किस काल से? तो इसका जवाब आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट के माध्यम से जरूर दीजिएगा। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, ये वीडियो फेसबुक और यूट्यूब पर एक साथ आप देख पा रहे हैं, इसके अलावा अन्य प्लेटफॉर्म पर भी होगा, क्योंकि निःशुल्क क्लास है मेरे द्वारा जो आप सभी को सभी तक पहुँच जाएगा। आप भी इस वीडियो को अपने सभी मित्रों तक, अपने सभी साथियों तक शेयर करिएगा। और नोट्स संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर कर आप जानकारी ले सकते हैं। जी हाँ, मेरे द्वारा ये पूरी क्लास निःशुल्क आप सभी के लिए देश हित में, राष्ट्र हित में। आप सभी लोग टेलीग्राम पर सर्च करिएगा दुर्गेश सर, बिना स्पेस के E-Learning With Durgesh आएगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। और E-Learning With Durgesh का ऐप भी प्ले स्टोर पर है, उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं छः से बारह तक की इतिहास साथ अन्य विषयों की सीरीज हम लेकर आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने सभी मित्रों को शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखेगा। साथ ही इस वीडियो को फेसबुक पेज E-Learning With Durgesh पे देख रहे हैं उसे भी लाइक और शेयर करना ना भूलेगा। और E-Learning With Durgesh के पेज को फॉलो करेगा। अगर आपका कोई व्यक्तिगत सवाल है E-Learning With Durgesh इंस्टाग्राम पर भी आप अपने सवाल पूछ सकते हैं। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। अगली सीरीज के इंतजार करिएगा, क्रमवार रूप से आपको एक एक करके पूरी वीडियोज मिलती रहेगी और आप लोग अपने साथ जुड़े रहिए, लोगों तक पहुंचाते रहिएगा। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत। क्योंकि NCERT आपके लिए बहुत ही अहम, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी महत्व आप स्वयं और खुद जानते हैं। Thank you.